अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, मानसून का सीज़न हो और हम लोग कटिंग्स ना लगाएं, ऐसा कैसे हो सकता है? बल्कि हमें तो समझ ही नहीं आती कि किस किस प्लांट की कटिंग लगाएं और किस किस प्लांट को छोड़ें। यहाँ तक कि पॉट कम पड़ जाते हैं, मिट्टी कम पड़ जाती है, लेकिन शौक़ जो है वो कम होने का नाम ही नहीं लेता। और इसकी वजह यही है कि मानसून का सीज़न जो है कटिंग्स के लिए इतना बेस्ट माना जाता है कि बग़ैर किसी रूटिंग हार्मोन के, बग़ैर किसी फंजीसाइड के हम आसानी से कटिंग लगा सकते हैं। आज मैंने कटिंग्स लगाने के लिए जिस प्लांट को चूज़ किया है आपके सामने ही है। ये बेसिकली विंटर्स का प्लांट है, क्रेसुला प्लांट यानी कि crassula ovata। आमतौर पे हम इसे देखते हैं कि विंटर्स में ये बहुत ही खूबसूरत लगता है और इसमें बहुत खूबसूरत फ्लावरिंग भी होती है। एक सेकुलेंट फैमिली से बिलोंग करता है क्योंकि इसके लीव्स जो हैं काफ़ी फ्लैशी होते हैं और इनमें बहुत ज़्यादा पानी होल्ड भी रहता है, इसलिए हम इसे पानी भी बहुत कम देते हैं और ज़्यादा पानी देने की वजह से ये प्लांट ख़राब भी हो जाता है। अगर हम इसके लीव्स को कट करके देखें तो इनमें हमें काफ़ी मिकदार में पानी नज़र भी आएगा। जैसा कि इसके आप लीव्स देख रहे हैं किस कदर चमकदार और फ्लैशी हैं। ये एक विंटर फ्लावरिंग प्लांट है, लेकिन हम अभी से इसकी कटिंग लगाना स्टार्ट कर देंगे ताकि जब तक विंटर्स आएँ उस वक्त तक ये एक पूरा प्लांट रेडी हो जाए और फ्लावरिंग भी इसमें आना स्टार्ट हो जाए। प्लांट में बंचेस में फ्लावरिंग होती है, बिल्कुल सेंटर से एक स्टॉक निकलता है जिसमें बहुत सी कलियां बन जाती हैं और फिर गुच्छों की सूरत में इसमें फ्लावरिंग होती है और इसके फ्लावर्स जो हैं वो काफ़ी अरसा स्टेबल भी रहते हैं, बल्कि बाज़ दफ़ा बीस बीस दिन बल्कि एक एक माह तक भी इसके फ्लावर्स जो हैं एज़ it is खिले रहते हैं और देखने पर बिल्कुल ऐसे लगते हैं जैसे कि एक आर्टिफिशियल प्लांट पर आर्टिफिशियल फ्लावर्स बने हुए हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं इसकी कटिंग को कैसे लगाएं। इसको बहुत ज़्यादा छोटी कटिंग से भी हम ग्रो कर सकते हैं। मैक्सिमम हम इसकी दो से तीन इंच की कटिंग लेंगे। बहुत आसानी से ये कट हो जाता है और इसी तरह हम मज़ीद इसकी कुछ कटिंग लेंगे। जैसे जैसे हम इसको कट करते जाते हैं ये मज़ीद बुशी होता जाएगा। जिस जगह से हम इसको कट करेंगे वहाँ से मज़ीद ब्रांचेस निकल कर आएंगी और ये हमारा प्लांट जो है और ज़्यादा बुशी हो जाएगा। एक और यहाँ से कटिंग लेते हैं।
और पहले भी हम कई बार बता चुके हैं कि हमने इनके नीचे के लीव्स जो हैं वो रिमूव कर देने हैं। तो ये हमने इसकी कुछ कटिंग ली हैं और इसके नीचे के लीव्स को हमने रिमूव कर दिया है। और आप जानते ही हैं कि कटिंग लगाने से पहले हमें इस चीज़ का ख्याल रखना है कि इसका नोड एरिया ज़रूर हो, जिसे हमने मिट्टी के अंदर रखना है, क्योंकि रूट सिस्टम हमेशा नोड एरिया से ही स्टार्ट होते हैं, ना कि इस पॉइंट से। और ये हमने गार्डन सोइल ली है और इसमें हमने चार जगह होल किए हैं और अब अपनी कटिंग्स को हम इनके अंदर सेट कर देंगे इस तरह से, क्योंकि अगर हम इनको प्रेशर से मिट्टी को पीछे करके इसमें डालेंगे तो फिर इसकी स्टेम को नुकसान पहुंचेगा, इसलिए हमें पहले होल बना लेना चाहिए। अब हम इसको आसानी से इसमें दबा देंगे। कटिंग लगाते वक्त इस बात का हमेशा ख्याल रखें कि कोई भी लीफ जो है वो मिट्टी को टच ना करे, क्योंकि अगर मिट्टी के टच में हमारे लीव्स चले जाते हैं तो फिर ये गलना शुरू हो जाते हैं और इस तरह हमारी पूरी कटिंग को ही गलने का ख़तरा रहता है। तो इसको हमने मिट्टी से बिल्कुल ऊपर रखना है। कटिंग के लिए जो सोइल हमने रेडी की है इसमें किसी किस्म का फर्टिलाइज़र भी यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि फर्टिलाइज़र जो हैं उनमें थोड़ा हॉटनेस होती है, गर्मी होती है और गर्मी और पानी के मिक्सअप से हमारी कटिंग्स को गलने का ख़तरा होता है। लिहाजा हम सिंपल अपनी गार्डन सॉइल में ही कटिंग को हमेशा ग्रो करेंगे। उसके बाद जब इसमें रूटिंग स्टार्ट हो जाती है और हम इसे नेक्स्ट किसी पॉट में शिफ्ट करते हैं तो उसके लिए जो हम सॉइल प्रिपरेशन करते हैं उसमें हम हर तरह की जो भी फर्टिलाइज़र हम यूज़ करना चाहते हैं वो हम यूज़ कर सकते हैं। तो कटिंग हमारी लग चुकी है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे क्योंकि मिट्टी ऑलरेडी गीली है, ज़्यादा पानी हम नहीं देंगे। और इसके बाद हम इसे किसी भी छाँव वाली जगह में रखेंगे। जिस पॉट में हम कटिंग को लगाएंगे उसका ड्रेन सिस्टम भी बहुत अच्छा होना चाहिए ताकि इसमें ज़्यादा देर तक पानी खड़ा ना रहे। और एक दफ़ा पानी देने के बाद हम इसे दोबारा पानी नहीं देंगे जब तक कि हमारी जो रूटिंग सिस्टम है इसका और शूटिंग सिस्टम है, जो अप शूट्स हैं वो ना आना शुरू हो जाएं, या जब तक इसकी ऊपर की सोइल जो है वो ड्राई ना हो जाए। तो अब हम इसे शेडी एरिया में रखते हैं। इस साइड पे क्योंकि धूप है हम इसे यहाँ नहीं रखेंगे, यहाँ काफ़ी छाँव रहती है ऊपर के plants की भी, इसलिए मैंने अपनी इन कटिंग को इस जगह पर शिफ्ट किया है ताकि ये इजी से सर्वाइव कर सके। और ये कैक्टस की वो कटिंग है जिसे हमने दो दिन पहले शिफ्ट किया है। ये भी अब तक बिल्कुल सेट है और उम्मीद है कि जल्द ही सर्वाइव कर जाएगी।
तो आप भी कटिंग्स लगाएँ, एक्सपेरिमेंट करें और एक प्लांट से कई कई प्लांट तैयार करें। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए प्लांट के साथ और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।